Hey all right and welcome to all in today's discussion. Now आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ISLANDS। इससे पहले कि UPSC prelims 2022 के स्टैटिक पोर्शन को हमने कंप्लीट कर दिया है, जिसमें है eastern coastal plain, western coastal plain, उन सबको हमने डिस्कस कर लिया। आज का नया टॉपिक है ISLANDS। ISLANDS कौन-कौन से होते हैं, ये सिर्फ इंडिया के बारे में पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हमने हिमालयन रीजन का पढ़ा, फिर उसके बाद नॉर्दर्न प्लेन्स का पढ़ा। नाउ देखिए ISLANDS की अगर हम बात करें तो आइलैंड होते क्या हैं, ठीक है, आइलैंड होते क्या हैं, बहुत सिंपल सी बात है यार। जैसे हमारा मेनलैंड है, हमने, चलो मैं पूरा शो करता हूँ, जैसे ये जम्मू कश्मीर वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ठीक है। अब ये है मेन इंडिया, यहाँ पर हमने ये हिमालयन वाला रीजन था, हमने पूरे इंडिया को ऐसे पढ़ना है। देखो इंडिया कैटेगराइज नहीं है, बस अलग-अलग जगह, कहीं पहाड़ हैं कहीं नदियाँ हैं, उसके बेसिस पर ज्योग्राफर्स डिवाइड कर देते हैं। तो ये आइलैंड है, ये हिमालयन रीजन हमने पढ़ लिया, पूरा कंप्लीट पढ़ लिया था। वहाँ से नदियाँ बही, कंकड़ पत्थर लेके आई, फिर एक प्लेन बना दिया, तो उसे नॉर्दर्न प्लेन कहेंगे, वो हमने पूरा क्लियर कर दिया है। फिर ये हमने पूरा पेनिसुलर इंडिया का पढ़ दिया, दिल्ली वाला पार्ट, मालवा प्लेट्यू वाला पार्ट, छोटा नागपुर प्लेट्यू वाला पार्ट, और पेनिसुलर इंडिया में ये नॉर्थ ईस्ट वाला भी एक पार्ट आता है, वो हमने कर लिया है। फिर हमने कोस्टल प्लेन करी। कोस्टल प्लेन मतलब ये वाला समुद्र का इलाका, ये वाला एक ईस्टर्न कोस्टल प्लेन कर ली, वेस्टर्न कोस्टल प्लेन कर ली। अब क्या होगा, मैं भी आपको शो करता हूँ कि ऐसे जो इंडियन ओशन में छोटे-छोटे ISLANDS हैं, मतलब ज़मीन का टुकड़ा है उसके चारों ओर पानी है, तो उसे आइलैंड कहते हैं। तो इंडिया में तो ऐसे बहुत सारे आइलैंड हैं जहाँ पर जो हमारी ऑलरेडी एक यूनियन टेरिटरी भी है। ऐसा नहीं है कि वो पार्ट को ऐसे ही छोटे से हिस्से में उसको चलाया जाता, नहीं, वो पूरी एक केंद्र शासित प्रदेश भी है। तो चलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं the islands को, राइट। ये पूरी सीरीज चल रही है हमारी Guaranteed 60 batch की, जिसमें हम 60 ही बच्चे लेते हैं और UPSC स्टैटिक प्लस करंट की दोनों तैयारी करते हैं। हर एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, जैसे geography है वैसे सभी सब्जेक्ट history polity आपको मिल जाते हैं। पर सब्जेक्ट की प्राइस है वीडियो प्लस pdf फॉर्मेट की 499 रुपीज़। आप पूरे लेक्चर स्टैटिक पार्ट, और ये लेक्चर ऐसे बनाए गए हैं जिससे प्रीवियस सिलेक्शन भी हुए हैं, एनसीईआरटी प्लस रेफरेंस बुक के सब कॉम्बिनेशन है। 100% श्योरिटी है कि आप प्रीवियस ईयर इन टॉपिक को पढ़ो और हंड-, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अटेम्प्ट करो या कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट करो तो आप ईजिली कर सकते हो, ठीक है। The islands, क्योंकि हमने इसमें सभी, कोई भी ऐसा टॉपिक बचा ही नहीं है स्टैटिक वाला जो हम इसमें ना डाल पाएँ, सिंपल सी बात है। तो तभी बाहर से आएगा ही कहाँ क्वेश्चन। आइलैंड कुछ ऐसा नहीं होगा कि कोई अपने मन से बना देता है, बस समझाने का तरीका होती वही चीज़ें हैं, पर कैसे वो UPSC prelims में आती हैं वो पता होना चाहिए। चलिए बात करते हैं the islands.
दो मेजर आइलैंड ग्रुप हैं हमारे भारत में। One in the Bay of Bengal, मतलब जो बंगाल की खाड़ी है, पूरा समुद्र है Bay of Bengal, Indian Ocean का ही पार्ट है, पर बे ऑफ बंगाल में बहुत सारे छोटे छोटे ऐसे आइलैंड बने हुए हैं। दूसरा है अरेबियन सी। बहुत सिंपल सी बात है, देखो यहाँ पर ये पूरा इंडिया का मैप है। इंडिया के मैप में राइट साइड पर ये देखो, ये है बे ऑफ बंगाल। अब इसमें और जूम इन करूँगा, ये देखो, ये देखो छोटा सा island, Andaman and Nicobar islands, वही है ना समुद्र के बीच में। दूसरा क्या है, अरेबियन सी वाला, इसको और जूम इन करोगे तो यहाँ पर बहुत सारे सिचेल्स, ये सब चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो आई थिंक अब आपको समझ में आ गया होगा क्या मैं आपको पढ़ाना चाह रहा हूँ। अब हम बात करेंगे सबसे पहले अंडमान आइलैंड की, ठीक है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की। अब क्या है देखो, बहुत सिंपल है। नॉर्थ, एक अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में एक अंडमान है और एक निकोबार है, मतलब दो आइलैंड है, ये चीज़ याद रखना। सबसे पहले मैं बात करता हूँ अंडमान की। अंडमान जो आइलैंड है, देखो ये ज़मीन का टुकड़ा है, इस पूरे ज़मीन को टुकड़े को तीन हिस्सों में बांटा गया है अपनी समझ के लिए, ठीक है, कोई ऐसा बांटने वाला कोई नहीं है, पर ज्योग्राफर्स ने पहले, हमसे पहले किसी ने स्टडी की है तो उन्होंने हमको और अच्छे से समझाने के लिए उसको डिवाइड किया है, राइट। अब देखिए क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर। सबसे पहले नॉर्थ अंडमान, ऊपर वाला पार्ट, मिडिल अंडमान और साउथ अंडमान, ठीक है, इसको मैं शो भी करता हूँ आपको। अब ये देखिए आप अंडमान का, देखो इतना बड़ा अंडमान आइलैंड है, तो इसमें ऊपर वाला जैसे नॉर्थ वाला हो जाएगा, मिडिल वाला हो जाएगा, साउथ वाला हो जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको इमेज नहीं दिखाऊंगा, आई थिंक इमेज आपको क्लियर हो चुकी होगी, ठीक है। अब देखिए अंडमान एक तो ग्रेट अंडमान है जिसको फर्दर डिवाइड किया है नॉर्थ अंडमान में, मिडिल अंडमान में और साउथ अंडमान में, ठीक है। और इसके बाद हल्का सा एक छोटी सी वैली है, मतलब घाटी टाइप की है, जिसे डंकन पास कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? डंकन पास। और ग्रेट अंडमान में कौन-कौन से दूसरे फीचर्स हैं, जैसे बैरन आइलैंड डॉर्मेंट वॉल्केनो है, मतलब ज्वालामुखी कभी-कभी फट जाता है। नारकोंडम आइलैंड एक्सटिंक्ट वॉल्केनो है, अब मतलब वहाँ से वॉल्केनो तो हो गया है इरप्ट, बट ऐसा एक्टिव नहीं है, एक्सटिंक्ट है, मतलब अब वहाँ से ज्वालामुखी नहीं आती है। तो ग्रेट अंडमान में यही है, North Andaman, Middle Andaman, South Andaman. तो उनको फर्दर इस नॉर्थ अंडमान में बहुत सारे वॉल्केनो है। सबसे पहले बैरन आइलैंड, सेकंड है नारकोडम आइलैंड, राइट। अब ग्रेट अंडमान और लिट, अब मैं देखो एक बार थ्योरी समझा देता हूँ आपको, फिर उसके बाद इमेज भी दिखा दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। यह है डंकन पास। तो ग्रेट अंडमान को जो सेपरेट करता है लिटिल अंडमान से, छोटी सी घाटी है, वो है डंकन पास, ठीक है। अब मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ।
जो अंडमान आइलैंड है और जो निकोबार आइलैंड है उनके वो किस लैटिट्यूड से जाते हैं उसे टेन डिग्री चैनल कहते हैं। तो क्वेश्चन कैसा आएगा, बहुत सिंपल सा आएगा। आपसे ये पूछा जाएगा ग्रेट अंडमान, मतलब ग्रेट अंडमान नहीं अंडमान, ठीक है, क्योंकि अंडमान आइलैंड ग्रेट अंडमान और लिटिल अंडमान से बना है, ठीक है। तो पूरा अंडमान और निकोबार के बीच में कौन सी लाइन सेपरेट करती है ऐसा पूछा जाएगा। Ten degree channel, ten degree channel कुछ नहीं है बल्कि वही लैटिट्यूड होता है। जैसे इक्वेटर जीरो डिग्री, वैसे one degree, two degree, three degree, four degree, five degree, six degree, seven degree, eight degree, nine degree और टेन डिग्री। तो दस डिग्री लैटिट्यूड में अंडमान और निकोबार आ जाएगा। और साथ में सबसे साउथ पॉइंट पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा साउथ का पॉइंट कौन सा है, दक्षिण का पॉइंट कौन सा है भारत का, उसे कहते हैं इंदिरा पॉइंट। अब इसके लिए तो हमने करंट अफेयर के नोट्स भी आपको शो किए हैं। नाउ देखिए, ये प्राइवेट करंट नोट्स में UPSC के लिए भी हम पढ़ाते हैं अपने न्यूज़पेपर में, the Andaman and Nicobar island, UPSC general studies paper one geography complete Andaman and Nicobar island जो मैंने आपको पढ़ाया उसी को और एक्सट्रैक्टेड नोट करके यहाँ पर बता दिया है। देखो अंडमान एंड निकोबार सिचुएटेड है बे ऑफ बंगाल में और कहाँ से नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में फैला हुआ है। Main islands under the Andaman and Nicobar island are North Andaman, Middle Andaman, South Andaman, इन तीनों को ग्रेट अंडमान कहते हैं, ठीक है। फिर लिटिल अंडमान हो गया और इन दोनों को सेपरेट कौन करता है, टेन डिग्री चैनल करता है, ठीक है। टेन डिग्री लैटिट्यूड के ऊपर वही अंडमान होगा, उसके नीचे निकोबार होगा। निकोबार को भी Car Nicobar, Little Nicobar, Great Nicobar में डिवाइड किया है, ठीक है। और these islands are separated from one another by very narrow strait, जिसे डक्कन पास भी कहते हैं। अंडमान और निकोबार सेपरेट हैं टेन डिग्री चैनल से, जिसे टेन डिग्री लैटिट्यूड भी कहा जाता है। और साउथ अंडमान और Little Andaman are separated by Duncan Passage. ये सब आपको याद रखना है। जो साउथ का अंडमान है और लिटिल अंडमान है वो दोनों सेपरेटेड है डंकन पैसेज से, ठीक। और बाकी चीज़ें देखो वही चीज़ है, the Grand Channel is between the Great Nicobar island and Sumatra island. अब ये फैक्ट हैं जो आपके prelims में पूछे जाएंगे, तो मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ और आप धीरे धीरे इसको पॉज करके स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं। वही चीज़ है वो देखो, the southern most point of Indira India is the Indira point. समझ में आ रहा जो मैं इमेज दिखा रहा था वही चीज़ मैंने फैक्ट में यहाँ पर मेंशन कर दिया है। फॉर्मरली इसको क्या कहते थे, पार्सोन पॉइंट कहते थे और पिंग मेलोन पॉइंट कहते थे, which is the southern point of Great Nicobar island. Great Nicobar island से भी नीचे एक आइलैंड है जिसे बोलते हैं Indira point, right. The highest peak of Andaman and Nicobar island is Saddle Peak located in North Andaman. तो अगर कोई पूछे अंडमान और निकोबार आइलैंड में हाईएस्ट पीक कौन सी है? वो है North Andaman. The Andaman and Nicobar Islands has a tropical marine climate influenced by seasonal flow of monsoon wind. The region is under dense tropical rainforest. The coastal regions have mangrove forest, right? The islands are also famous for the largest and the rarest species of crab, the giant robber crab. It can climb the coconut trees and break the hard shell of the fruit. ठीक है, लार्जेस्ट रेयरेस्ट स्पीसीज मिलती है क्रैब की, जो छोटे-छोटे केकड़े होते हैं ना, तो वहाँ पर मिलते हैं। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें आपसे UPSC prelims ईजिली पूछ सकता है। देखो बैरन आइलैंड, मैंने सिर्फ वही बताया, बैरन आइलैंड डोरमेंट वॉल्केनो है, मतलब कभी-कभी फट जाता है। तो Barren Island located in the east of Middle Andaman is India's only active volcano. समझ में आया? इंडिया का सिर्फ एक्टिव वॉल्केनो, एक्टिव वॉल्केनो मतलब 15 दिन में उससे ज्वालामुखी निकल रहा है तो अगले 2 महीने बाद भी निकल सकता है, राइट। द नारकोडम आइलैंड, जो मैंने पूरा इमेज दिखाई है उसको पूरा मेंशन भी कर दिया। The Narcondam island located in the north east of North Andaman is also a volcanic island but it is now in the extinct format, right. तो ये UPSC prelims के लिए अंडमान एंड निकोबार के ये स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं आप और उसके बाद पढ़ सकते हैं। अब ये तो थे भाई साहब अंडमान और निकोबार आइलैंड की बात, ठीक है। 10 डिग्री डंकन पैसेज, ठीक है, साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में है डंकन पैसेज, नैरो स्ट्रेट है, छोटी सी गली है मान के चलो, ठीक है। आई थिंक अब आपको आइलैंड्स के बारे में पता चल गया। अब बात करते हैं दूसरे आइलैंड, लक्षद्वीप आइलैंड। सबसे ज़्यादा UPSC prelims का फैक्ट आता है जो लक्षद्वीप आइलैंड है, ठीक है, जो लक्षद्वीप आइलैंड है वो कैसा आइलैंड है? वो एक कोरल आइलैंड है। जैसे एक ऐसा आइलैंड जो सिर्फ कोरल रीफ से बना है उसे कोरल आइलैंड कहते हैं। तो लक्षद्वीप कंप्लीटली कोरल आइलैंड है। ये हमेशा याद रखना, UPSC में भी ऑलरेडी पूछा गया है कि कोरल आइलैंड क्या होता है। तो लक्षद्वीप एक कोरल आइलैंड है और मिनिकॉय भी एक कोरल आइलैंड है। मालदीव्स एक कोरल आइलैंड नहीं है, ये इंडियन ओशियन के अरेबियन सी में आपको देखने को मिल जाएंगे। स्पेसिफिकली बात करूं तो अरेबियन सी, राइट। तो लक्षद्वीप कोरल आइलैंड है। लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच में 9 डिग्री चैनल है, 9 डिग्री लैटिट्यूड है, और मिनिकॉय और मालदीव्स के बीच में 8 डिग्री चैनल है, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, लक्षद्वीप आप मैप में देखें, मैंने इमेज शो कर दी है। मिनिकॉय, अब सिर्फ हमको फैक्ट याद रखना है, लक्षद्वीप सबको पता रहता है कहाँ पर है, ठीक है, इंडियन ओशन में है करके सबको मालूम है। पर लक्षद्वीप और मिनिकॉय समझ रहे हो कितना ज़्यादा सिमिलर है। इस तरफ अरेबियन बे ऑफ बंगाल है, इस तरफ अरेबियन सी है, पर बात यही है, इस तरफ अंडमान एंड निकोबार वाले आइलैंड है, इस तरफ लक्षद्वीप, मिनिकॉय और मालदीव्स वाले आइलैंड है। मालदीव्स तो हमारा एक अच्छा इंटरनेशनल रिलेशन वाली कंट्री भी है, जहाँ पर बहुत सारे हम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट भी चला रहे हैं। तो लक्षद्वीप और मिनिकॉय के बीच में नाइन डिग्री चैनल है, मिनिकॉय और मालदीव्स के बीच में एट डिग्री चैनल है। अब ये पूरा हमने इमेज के थ्रू सीख लिया है। तो अब इतनी जितनी थ्योरी आप टू द पॉइंट कर लेते हैं, अब ईजी हो जाएगा आपको समझने के लिए। अंडमान नॉर्थ में है, निकोबार साउथ में है। सम स्मॉलर आइलैंड वॉल्केनिक हैं ओरिजिन में। Barren island the only active volcano in India, जो चीज़ मैंने लिखी थी वही चीज़ यहाँ पर लिख दिया है। आइलैंड ऑफ अरेबियन सी, देखो बे ऑफ बंगाल के कौन कौन से हैं, ये चीज़ें जो मेंशन कर दी हैं अंडमान एंड निकोबार वाला। अरेबियन सी के कौन कौन से आइलैंड हैं, लक्षद्वीप है, मिनिकॉय है, दोनों नाइन डिग्री चैनल से सेपरेट है। और कहाँ पर है ये, आ, ये कोरल ओरिजिन के हैं, पहले से कोरल ओरिजिन के हैं। देखो बे ऑफ बंगाल वाले तो वॉल्केनो वाले ओरिजिन के हैं और अरेबियन सी वाले भी कोरल ओरिजिन के लिए, कोरल कोरल रीफ, ठीक है। There are approximately thirty six island of which are eleven are inhabited, ठीक है। इनहेबिटेड मतलब उतना ज़्यादा लोग वहाँ पर नहीं रहते। Minicoy is the largest island with an area of 453 square kilometre, ये चीज़ याद रखनी है आपको। The entire group of island is broadly divided by the eleventh degree channel, north of which the Amini island and to the south of Cannanore island. तो आई थिंक अब आपको आइलैंड पूरी तरह कंप्लीट समझ में आ चुका है। तो आइलैंड हमने कर लिया, northern and Andaman and Nicobar island first, Lakshadweep island second, right. तो ये चीज़ हम कर चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो में एक अलग टॉपिक डिस्कस करेंगे ड्रेनेज सिस्टम। बट अगर आप चाहते हैं स्टैटिक पोर्शन की सभी ऐसे effect based topic wise video, तो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ आपको पे करने हैं। अफोर्डेबल प्राइसेज है, अभी डिस्काउंट रेट चल रहा है टिल होली, उसके बाद प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। तो seven five zero five one three four eight nine one इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और हम आपको ऐड कर लेंगे अपने व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से, जहां पर सीक्वेंस वाइज इसी तरह की वीडियो, इसी तरह का हाईलाइटेड pdf मिल जाएगा पर सब्जेक्ट, राइट। अगर आप कंप्लीटली लेना चाहते हैं तो उसके भी लिए भी प्लान है। इंटरेस्टेड स्टूडेंट PR PUBLICATION की एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.